Hello hi, you are watching Bollywood helpline, this is Shweta Kanaujia और आज हम बात करने वाले हैं adipurush. जी हाँ, कभी आपने सोचा adipurush इतने चर्चा का विषय क्यों बना हुआ है? इसके पीछे का रीज़न है इसके 600-700 करोड़ बजट। जी हाँ, इनके मेकर्स ने बड़े चालाकी से लोगों के दिमाग में ये बात फिट करने की कोशिश की कि हमने एक फिल्म बनाई है, 600-700 करोड़ की बजट है हमारी। बट वो लोग ये बात भूल गए कि 600-700 करोड़ मैटर नहीं करते हैं, इसके पीछे मैटर करता है स्टोरी। जी हाँ, स्टोरी। बट अगर हम बात करें adipurush के, तो आज इसकी चर्चा का विषय इसलिए है क्योंकि इसके सेकंड सॉन्ग आ चुका है राम सिया के राम। जी हाँ, इसके सॉन्ग आते हुए मैंने रिवाइंड मोड पे बार बार ये सॉन्ग सुना, क्योंकि इस मूवी को अगर आगे तक कोई ले जा सकता है तो इस मूवी के सॉन्ग से। हालांकि इससे पहले जो सॉन्ग आया था आ, राजा राम करके सॉन्ग, जो कि सुपर हिट रहा, लोगों को सुनते ही एक अलग सी फीलिंग, अलग से इंजॉयमेंट किए लोगों ने। उसका टीज़र उन लोगों ने अलग तरीके से पोस्ट किया, अलग तरीके से लॉन्च किया वो सॉन्ग ने। बट इस बार सेकंड सॉन्ग आते ही मैंने बहुत बार इस सॉन्ग को सुना और मैं आपको ये बात बहुत कंफर्म कर सकती हूँ, अगर ये सॉन्ग चले राम सिया के राम, तो जो भी सुनने वाले होंगे वो बिना गुनगुनाए इस सॉन्ग को नहीं सुन सकते हैं। अगर हम बात करें रामायण और महाभारत जैसी स्टोरी की, तो इसमें शब्दों का खजाना पड़ा हुआ है, ये देखने का सिर्फ एक नज़रिया चाहिए। हालांकि अगर हम बात करें इसके इस इस सॉन्ग के हम बात करें तो इसमें कुछ डायलॉग भी हैं जो हमें देखने को मिलते हैं। अगर हम बात करें इस सॉन्ग, इस मूवी के कास्टिंग के प्रभास एंड कृति सेनन की, तो हमें कहीं ना कहीं हम इस बात से एग्री नहीं कर पाते या सेटिस्फाई नहीं हो पाते। अगर हम बात करें इस सॉन्ग के गाने वाले बंदे की, तो भाई वो लाजवाब ही है, उनके बारे में क्या ही बोलें। हालांकि उनके सॉन्ग जो पहले देख चु सुन चुके हैं कबीर सिंह में, बेख्याली में, you know, वो एक दर्द भरा सॉन्ग, एक एरोगेंट सॉन्ग, और उसके बाद ऐसा सॉन्ग लाना राम सिया के राम, माइंड ब्लोइंग सॉन्ग है। और इस सॉन्ग को मैंने बार बार देखा है, रिपीट करके देखा है। हालांकि मुझे सबसे उम्मीद है कि लोग भी यही करने वाले हैं क्योंकि ये सॉन्ग को, और अगर बात करें इस सॉन्ग को और मूवी की बात करें तो इस मूवी को ले जाने का सबसे बड़ा काम ये सॉन्ग ही करने वाले हैं, क्योंकि इसके जितने भी बैक टू बैक सॉन्ग आ रहे हैं वो सबको ही सेटिस्फाई कर रहे हैं। हालांकि adipurush सिर्फ रामायण को ही नहीं दर्शाता है। अगर हम किसी भी रामायण महाभारत को देखें, उनकी स्टोरी को देखें, तो उसमें रावण, राम एंड ऐसे नेगेटिव पॉजिटिव कैरेक्टर हमें देखने को मिलते हैं। बट adipurush में बेसिकली हमें ये दिखाने की कोशिश किया गया है कि क्यों रामायण क्यों होती है, युद्ध क्यों होता है, रावण क्यों मरता है, कौन जीतता है, कौन हारता है। इसके साथ साथ राम और सीता की कितनी अच्छी बॉन्ड रहती है, कितने अच्छे उन लोग के रिश्ते रहते हैं, ये सब दिखाने की कोशिश किया गया है इस फिल्म में। हालांकि जब ये मूवी बड़े पर्दे पे आएगी, सिनेमा थिएटर में आएगी, तो इतना मेकर्स और डायरेक्टर को इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी कि लोगों को थिएटर में आने के लिए ये मूवी देखने के लिए मजबूर करना पड़े, क्योंकि ये नाम से ही लोग पूरी थिएटर फुल रहेगी। हालांकि हमें भी वेट है सोलह जून की, बट देखते हैं क्या होता है। वैसे तो हमारी तरफ से ये out of mind, out of control of movie है। देखते रहिए Bollywood helpline. This is Shweta Kanaujia.